वालीबोज काट्टेल कि अरजिन रामपाल महर के साथ क्वेट करने के बाद नताशा स्टैन कॉविक से क्लोज हो रहे हैं नताशा वही है जिन्होंने फेमस गाने डीजे वाले बाबू गर्ल मेंटम सॉंग किया था नताशा एक साइबेरियन आक्रिस है उन्होंने बिग वास सीजन एट में भी पार्टिसिपेट किया था नताशा अरजिन के साथ फिल्म डैडी में काम कर चुकी है जहां उन्होंने एक गाने पे डांस किया था सॉसिस का मानना है कि अरजिन और नताशा की क्लोजनेस वहीं से बढ़ी और उसके बाद भी दोनों हमेशा टच में रहे वेल अगर सारे पोल्टिस इस बात को कह रहे हैं तो कुछ न कुछ बात तो जरूर होगी नताशा ने दो साल पहले यह महबते के अक्टर अली गोनी से ब्रेक अप किया और इसके बाद वह सिंगल थी मगर लगता है अब अरजिन रामपाल से एक क्लोजनेस के बाद अब वह सिंगल स्टार्टस में तो नहीं होंगी दिस इस अल फरम मिस्स कॉक्टिल फर नाउ दो नाट फगेट तो लाइक इस वीडियो और सब्सक्राइब चानल तो है अवर सिंग वालीग कॉक्ते